दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल में TTOK proxy VPN proxy app को कैसे यूज़ कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, TTOK PROXY App क्या और इस ऐप को कैसे इस्तेमाल करें, आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले प्ले स्टोर में जाकर के TTOK PROXY App को सर्च करेंगे और प्ले स्टोर से आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। इस ऐप की 1 मिलियन प्लस डाउनलोडिंग कंप्लीट है, 3 प्लस रेटेड है, 3.6 का स्टार है। प्ले स्टोर से बड़ी आसानी से इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। और दोस्तों इस ऐप को कैसे यूज़ करेंगे, जैसे ही इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद आप अपने मोबाइल में इस ऐप को ओपन करोगे, कुछ टाइम वेट करना और दोस्तों ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल में ओपन हो जाएगी। आपको इसे कम्प्लीटली ओपन होने देना है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो एप्लीकेशन हमारी कम्प्लीटली ओपन हो चुकी है। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद इस ऐप की मदद से आप जो है फास्टेड सर्वर को कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो। सो सबसे पहले गाइस आपको करना क्या है, यहाँ पर इस एरो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस ऐप में जो भी फास्टेड सर्वर है वो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी सर्वर को सेलेक्ट करना चाहते हो, सर्वर सेलेक्ट करने के बाद ओके ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इस ऐप में जो भी फास्टेड सर्वर होगा दोस्तों आपके मोबाइल में कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर कुछ टाइम वेट करेंगे और यहाँ पर ये कनेक्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा सर्वर कनेक्ट हो चुका है। तो इस तरीके से इस ऐप की मदद से आप फास्टेड सर्वर को कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो। अगर आपको इसे डिसकनेक्ट करना तो यहाँ से इस बटन पर क्लिक करके आप अपने मोबाइल से इसको डिसकनेक्ट भी कर सकते हो। सो यहाँ पर आप देख सकते हो इस पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल से ये जो है डिसकनेक्टेड हो जाएगा। तो गाइस कुछ इस तरीके से इसे आप कनेक्ट और डिसकनेक्ट कर सकते हो। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसमें प्राइवेसी पॉलिसी, रेटिंग और शेयर का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ से इस ऐप की मदद से आप फास्टेड सर्वर को कनेक्ट करके इस्तेमाल कर सकते हो।